Hello everyone, I am Riddhi and you are watching Sky Is The Limit. So MAKAUT की तरफ से भी एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आ गया है। MAKAUT का एक इंपॉर्टेंट नोटिस पब्लिश हुआ है जहां पे सब कुछ एग्जामिनेशन को लेके बोल दिया गया है, कौन सेमेस्टर का क्या क्या होगा, प्रैक्टिकल कब होगा, थ्योरी कब होगा, एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, क्या क्या प्रोसेस है, फॉर्म फिलअप कब से होगा, सब कुछ बोल दिया गया है, किस मोड पे एग्जामिनेशन होगा, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में बोलूंगा। वीडियो को अंत तक देखना एंड डेफिनेटली सभी ग्रुप्स पे ये वीडियो शेयर करना ताकि सभी मैकाउटियंस का सभी डाउट क्लियर हो जाए। तो डेफिनेटली डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स पे शेयर करना एंड चैनल के साथ बने रहिए ताकि MAKAUT रिलेटेड हो या फिर फ्यूचर कोई भी और रिलेटेड हो या फिर जॉब रिलेटेड हो, एनी एजुकेशनल अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देख सकते हैं अभी हम लोग जहां पे हैं वो है MAKAUT का वेबसाइट। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक रिसेंट नोटिस मिल जाएगा जो कि ऑलरेडी मैंने डाउनलोड करके रखा है। फिर से मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये नोटिस ऑलरेडी डाउनलोडेड है, एक बार फिर से डाउनलोड करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है, आज ही पब्लिश किया गया है। यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे देखिए third semester, fifth semester and ninth semester students following all advisories guidelines of different bodies in COVID-19 pandemic situation in the interest of students and all concerned are advised to follow the steps application। देखिए यहाँ पे डिटेल्स में बोल दिया गया है क्या क्या स्टेप फॉलो करने के लिए, कौन कौन से सेमेस्टर का third, fifth, seventh and ninth semester के स्टूडेंट्स के लिए ये पब्लिश कर दिया गया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स का ऑलरेडी पब्लिश कर दिया गया था कि उनका मार्च में एग्जामिनेशन होगा, आपको ऑलरेडी पता है। ये जो पब्लिश किया गया है third, fifth, seventh and ninth semester के जो जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पब्लिश किया गया है। पहले ही देखिए बोल दिया गया है has decided to conduct end semester odd semester जो एग्जामिनेशन है in online mode for third, fifth, seventh and ninth semester students. तो आपको ऑनलाइन में होगा। MAKAUT भी अभी आपका नोटिस निकाल के फाइनल अनाउंसमेंट कर दिए हैं। देखिए यहाँ पे क्या क्या बोला जा रहा है। Application form would be available college in college login. आपको पता है कॉलेज लॉगिन में आप इजीली एनरोल कर पाएंगे आपका सेमेस्टर के लिए। सभी का डेट मैं आपको बताऊंगा। उसके साथ साथ आपको लॉगिन करना पड़ेगा, फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, जो फॉर्म फिलअप आपको करना पड़ता है, सबमिट करना पड़ता है एक सेमेस्टर फॉर्म। उसके साथ साथ आपको फी पेमेंट करना पड़ेगा, सभी का डेट भी अनाउंस कर दिया गया है। देखिए उसके साथ साथ यहाँ पे ये भी बोल दिया गया है कि पेमेंट आपका पांच नंबर पॉइंट आप देख सकते हैं, पेमेंट हो जाने के बाद यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि जो आपका पेज निकलेगा पीडीएफ उसको डाउनलोड करके रखने के लिए आपके फ्यूचर प्रेफरेंस के लिए पेड आपका लिखा रहेगा। आपको पता है कि पेमेंट हो जाने के बाद जो फॉर्म है उसमें पेड लिखा रहता है, उसको डाउनलोड करके रखना, अगर फ्यूचर में कोई भी दिक्कत आए तो वो आपका काम में आएगा। यहाँ पे देखिए डेट बोल दिया गया है, कौन कौन से डेट पे क्या क्या होगा मैं आपको बता देता हूं। देखिए उससे पहले ये देख लीजिए कि आपका जो फीस है आपको पता है रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए बारह सौ एंड बैक पेपर के लिए अलग अलग से आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ता है। बैक पेपर का आपको पता है सेम प्रोसेस है, उसके लिए हजार हजार करके लगे, लगेगा आपका पर बैक पेपर। और आपका जो रेगुलर स्टूडेंट्स है अगर आप, तो आपको बारह सौ देना पड़ेगा सभी सब्जेक्ट्स के लिए। वन टाइम पेमेंट आपको पता है वो आप किसी भी ऑनलाइन मोड पे पेमेंट कर पाएंगे, जैसे आप पेमेंट करते थे वैसे ही पेमेंट आपका होगा। एग्जाम फॉर्म में जाके इजीली सबमिट करने के बाद वहां पे आपका पेमेंट ऑप्शन आएगा, उसके थ्रू थ्रू में आप इजीली पेमेंट कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे डेट्स देख लीजिए। सबसे पहले चार तारीख से आपका जो फॉर्म फिलअप वो चालू हो रहा है। लास्ट डेट है आपका कॉलेज के थ्रू आपका फॉर्म कंफर्म करने का लास्ट डेट है नौ तारीख जनवरी का, एंड आप दस तारीख तक ये जो फॉर्म है इसको सबमिट कर सकते हैं। मैं बोलूंगा उससे बहुत पहले ही कर लेना, पाँच छह तारीख करके ही फॉर्म फिलअप कंप्लीट कर लेना। यहाँ पे देख सकते हैं फीस जो है ऑनलाइन पेमेंट करने का कॉलेज के थ्रू में अगर आप कर रहे हैं, कोई भी स्टूडेंट्स का दिक्कत हो सकता है, ऑनलाइन पेमेंट ना हो सकता है, तो कॉलेज के थ्रू भी आप करवा सकते हैं। अगर आप खुद कर रहे हैं तो दस तारीख लास्ट डेट है, अगर कॉलेज के थ्रू करवा रहे हैं तो बारह तारीख जनवरी का लास्ट डेट है फी पेमेंट करने का। एडमिट कार्ड जो जनरेट होगा ये टेंटेटिव डेट दिया गया है, चेंज हो सकता है, चौदह तारीख तक बोला जा रहा है एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगा। एंड जो एग्जामिनेशन है थ्योरी एग्जामिनेशन आपका सत्रह से उनतीस तारीख तक, मतलब सत्रह से उनतीस तक, सेवनटीन से उनतीस तक आपका जो एग्जामिनेशन है जनवरी एक आपका जो आपका जनवरी है एक महीना मतलब दो हज़ार बाईस का, उसका सत्रह तारीख से उनतीस तारीख तक आपका जो एग्जामिनेशन है टेंटेटिव डेट यहाँ पे बोल दिया गया है थ्योरी एग्जामिनेशन का। And practical examination and mark जो सबमिशन होगा आपका, प्रैक्टिकल का मतलब पीसीए मार्क्स आपका जो सबमिशन होगा वो आपका करना पड़ेगा चौबीस से थर्टी फर्स्ट के अंदर। एंड एग्जामिनेशन भी प्रैक्टिकल का उसी बीच आपका ले लेना पड़ेगा, वो कॉलेजेस आपका ले लेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इसमें, तो कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। यहाँ पे थ्योरी एग्जामिनेशन आपका सत्रह से उनतीस एंड आपका जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है चौबीस से इकतीस तारीख के अंदर आपका कंप्लीट हो जाएगा। एंड सभी काम आपका जनवरी के अंदर कंप्लीट हो रहा है, तो डेफिनेटली आपको इसको लेकर सोचने की जरूरत नहीं है। डेफिनेटली फॉर्म फिलअप करना, चार तारीख से फॉर्म फिलअप है जनवरी का, और भी एक मैं बीच में वीडियो बना दूंगा, अगर कोई भी दिक्कत आए तो फॉर्म फिलअप कैसे करना है नहीं करना है सभी का एक वीडियो बना दूंगा। होपफुली आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो MAKAUT का भी अभी जो फाइनल नोटिस है पब्लिश हो गया है, वीडियो को शेयर करना ताकि सभी को ये अपडेट मिल जाए। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नया वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।